सेकंड नंबर क्वेश्चन देखो, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए इसको देखते हैं। Sine inverse x plus sine inverse y plus sine inverse z equal दिया है पाई। तो हमें प्रूव करना है कि x root under one minus x square plus y root under one minus y square plus z root under one minus z square equal to two x y z. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। चलिए हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं a plus b plus c equal to pi, a plus b plus c equal to pi, यानी कि ये a होगा, ये b होगा और ये c होगा। Sine inverse x equal to हो जाएगा a, sine inverse y equal to हो जाएगा b और sine inverse z equal to हो जाएगा आपका c। तो यहाँ से x का वैल्यू क्या आएगा, साइन ए, वाई का वैल्यू साइन बी और z का वैल्यू जो होगा साइन सी हो जाएगा, हो जाएगा ना आपका। चलिए अब यहाँ पे हम एक फॉर्मूले का यूज करने जा रहे हैं जो कि आप क्लास इलेवेंथ में प्रूव किए हुए हो, मैंने बताया भी था, sine two A plus sine two B और प्लस साइन टू सी के लिए। तो इसका फॉर्मूला होता है four sine A sine B और साइन सी, ये होता है आपका। तो अगर नहीं याद होगा तो ये देखना क्लास इलेवन के वीडियो में मैंने इसे प्रूव भी कराया है। चलो देखो इसके लिए यहाँ पे हम लोग इसको two sine A cos A लिख सकते हैं और इसके लिए two sine B cos B formula होता है ना, इसका भी two sine C cos C equal to four sine A sine B और साइन सी। एक काम करो ना, इधर से दो कॉमन कर दो और उधर ले जाओ डिवाइड में, तो यहाँ दो बच जाएगा, यानी हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं sine A cos A plus sine B cos B plus sine C cos C equal to हो जाएगा two sine A sine B sine C. Two common करके इधर आ गए डिवाइड में। अब देखो यहाँ कॉस वाले को चेंज कर देते हैं साइन के फॉर्म में, तो यहाँ से हो जाएगा sine A root under one minus sine square A cos A के फॉर्मूला, साइन बी यहाँ हो जाएगा root under one minus one minus sine square B, ये ना हो जाएगा। चलिए फिर साइन सी फिर root under one minus sine square C equal to two sine A sine B और इंटू साइन सी। चलो अब जो है ना वैल्यू रख देते हैं, साइन ए के जगह पे एक्स, साइन बी की जगह वाई और साइन सी की जगह जेड। तो यहाँ एक्स रखेंगे तो x root under one minus x square plus y root under one minus y square, यहाँ आ जाएगा z root under one minus z square equal to two x y z. तो ये भी प्रूफ हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए अगला।